नमस्कार साथियों, तो आज है थर्टीएथ जुलाई 2024। बाजार आज थोड़ा सा वॉलेटाइल था, जहां पे शुरुआती दौर में आज मार्केट थोड़ा सा ऊपर नीचे ऊपर नीचे वॉलेटाइल था 10 बजे तक। 10 बजे के बाद से लगभग पौने तीन तक बाजार में बहुत ही शार्प हमें रिकवरी देखने को मिला। उसके बाद देखिए पौने तीन तक मार्केट अपना ऑल टाइम हाई पे चल रहा था, जहां पे निफ्टी फिफ्टी अपना आज इंटरडे हाई भी टच किया था चौबीस हज़ार नौ सौ इकहत्तर पॉइंट पे। उसके बाद देखिए सीधा धड़ाम से गिरा और सीधा सीधा क्लोजिंग दिया कहाँ पे, देखिए लास्ट ट्रेड प्राइस चौबीस हज़ार आठ सौ सैंतीस पॉइंट पे। तो मतलब लगभग वही आधे घंटे के भीतर ना 100 पॉइंट से ज़्यादा गिरावट हमें देखने को मिला, जैसे कि इस वीडियो की थंबनेल की टाइटल में मेंशन किया। और एडजस्टेड क्लोजिंग प्राइस के अकॉर्डिंग निफ्टी आज क्लोजिंग दिया लगभग चौबीस हज़ार आठ सौ सत्तावन पॉइंट पे, एकदम फ्लैट में। मतलब क्लोजिंग के समय कोई बहुत बड़ा तेजी ना गिरावट आज हमें देखने को मिला। और इस बारे में कल रात की साढ़े दस की वीडियो में हम लोग काफ़ी चर्चा भी किए थे कि आज देखिए निफ्टी फिफ्टी का ओपनिंग प्राइस वो बहुत ज़्यादा मायने रखेगा। और वैसे हमें देखने को मिला आज निफ्टी ओपनिंग दिया था चौबीस हज़ार आठ सौ उनतालीस पॉइंट पे। अब कुछ क्रूशियल लेवल्स कल रात की साढ़े दस की वीडियो में मैं आपको वहाँ पे मेंशन किया था। देखिए ऊपर की तरफ अगर निफ्टी मूव किया चौबीस हज़ार नौ सौ पचास पे एक अच्छा रेजिस्टेंस मिल सकता है, और नीचे की तरफ अगर गिरावट हुआ चौबीस हज़ार साढ़े सात सौ ये पहला सपोर्ट पॉइंट बनेगा, उसके बाद चौबीस हज़ार साढ़े छः सौ, ये कुछ क्रूशियल लेवल बताया था। और आज आप देख लिया कि आज निफ्टी कहाँ पे हाई टच किया चौबीस हज़ार नौ सौ एक। अब देखिए कुछ इसके पीछे लॉजिक भी है, ऐसा नहीं कि मैं बस ऐसे ही बोलता हूँ। एक तो चार्ट पैटर्न के ऊपर बेस करके, जो इंडिकेटर्स है उसके ऊपर बेस करके, उसके साथ साथ देखिए निफ्टी फिफ्टी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बेंचमार्क यानी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के एकदम नज़दीक खड़ा है। तो हो सकता है देखिए सामने एक्सपायरी भी है, कल बैंक निफ्टी की एक्सपायरी, उसके बाद परसों निफ्टी फिफ्टी की एक्सपायरी, तो बाजार ना एकदम से पच्चीस हज़ार को ब्रीच करने से पहले थोड़ा सा यहाँ पे बेस बनाएगा, और वो अच्छी बात है क्योंकि विदाउट बेस अगर ऊपर पहुंच भी गया ना एकदम धड़ाम से गिरेगा, एकदम धड़ाम से गिरेगा। तो जिस वजह से मैं बोलूंगा यहाँ पे थोड़ा सा मार्केट नेक्स्ट कुछ दिन, दो तीन दिन, ज़्यादा नहीं, दो तीन दिन थोड़ा वॉलेटाइल हो सकता है ब्रीच करने से पहले, ठीक है। अच्छा, इस टॉपिक को हम आगे बढ़ाएंगे, बट उसके पहले दोस्तों आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, और आज रात की जो साढ़े दस वाली वीडियो आएगा लगभग वही दस चालीस के भीतर आपको मिल जाएगा इसी चैनल के ऊपर, उसको देखना मत भूलना, ठीक है। ओके, तो देखिए निफ्टी फिफ्टी में ना केवल अंत की समय गिरावट हुआ बल्कि बैंक निफ्टी भी सेम हाल है, आप देख सकते हो। बैंक निफ्टी भी आज सुबह से एकदम से थोड़ा सा ऊपर नीचे ऊपर नीचे चल रहा था दस बजे तक, उसके बाद एकदम से रिकवरी हुआ, उसके बाद देखिए क्लोजिंग दिया एकदम से फ्लैट। मतलब क्लोजिंग के समय हमें बैंक निफ्टी में भी कोई बहुत बड़ा मूवमेंट देखने को नहीं मिला। बहुत सारे सेक्टर में आज गिरावट भी हुआ, बहुत सारे सेक्टर में थोड़ा सा मूवमेंट भी देखने को मिला, जैसे कि एफएमसी सेक्टर में एक परसेंट से ज़्यादा गिरावट हुआ, बैंक निफ्टी ऑलमोस्ट फ्लैट दिया। IT sector में थोड़ा सा करेक्शन हुआ, 0.11% नीचे आके क्लोजिंग दिया। आज ऑटो सेक्टर में एक्चुअली काफ़ी अच्छा मूवमेंट देखने को मिला। ऑटो सेक्टर आज लगभग 0.58% ऊपर आके क्लोजिंग दिया। देखिए इसके पीछे मेनली रीजन है जो बड़े ऑटो कंपनी जैसे कि टाटा मोटर्स वगैरह एक अच्छा खासा आज मूवमेंट दिया। फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर में भी कोई बहुत बड़ा तेजी नहीं था, नहीं था। फार्मा सेक्टर में भी लगभग आधे परसेंट ज़्यादा गिरावट में क्लोजिंग हुआ।
उसको छोड़ के स्मॉल कैप मिड कैप, देखिए स्मॉल कैप मिड कैप या पीएससी सेक्टर की बात करें, कोई बहुत बड़ा तेजी ना गिरावट आज हमें देखने को मिला। काइंड ऑफ आप बोल सकते हो कि एक फ्लैट मार्केट आज था, तो जिसके चलते दोस्तों हो सकता है कि आपकी पोर्टफोलियो आज पॉजिटिव में भी क्लोजिंग डे हो सकता है या तो नेगेटिव भी हो सकता है, बट कोई बहुत बड़ा मूवमेंट पॉसिबिलिटी है आपके पोर्टफोलियो में भी आज देखने को नहीं मिला। तो दोस्तों क्या आपकी पोर्टफोलियो का स्टेटस है, कमेंट करके बताइए। ओके, अच्छा, आज भारत की प्रधानमंत्री यानी मोदी जी की तरफ से कुछ बयान आया है इकोनॉमिकल पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए फटाफट देख लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं आज का अपडेट है थर्टी जुलाई 2024 को दोपहर दो बज के तैंतालीस मिनट का अपडेट। पीएम मोदी क्या बोला मोदी जी ने? Wealth creator drive our growth story. Okay, India will be world third largest economy in my third term. तो मोदी जी की जो अभी तीसरी दफ़ा मतलब एज ए प्राइम मिनिस्टर उन्होंने ये मेंशन किया, इसी क्रियाकाल में भारत का जो पोजीशन है मतलब इकोनॉमिकल पॉइंट ऑफ व्यू से तीसरे लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएगा। मैं आपको और कुछ यहाँ पे बता के रखना चाहता हूँ। नीचे इन्होंने एक्चुअली आर्टिकल्स में और भी कुछ मेंशन किया, ये देखिए, Prime Minister Narendra Modi on Tuesday, मतलब आज ही के दिन thirty July, said wealth creator were a pivotal driving force of the country's growth story and that the whole world was looking at the India optimistically. The Prime Minister was speaking at the inaugural session of journey toward the Viksit Bharat. तो एक इवेंट में उन्होंने ये कहा था एक्चुअली प्रेस कॉन्फ्रेंस में, ठीक है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि क्या ये पॉसिबल है या नहीं है, जो भी आपको लगता है कमेंट करके बताइए। अच्छा, कुछ डेटा आपके सामने मैं प्रेजेंट करता हूँ ताकि आपको भी थोड़ा सा आ, मतलब समझने के लिए आसान हो जाए। आज की डेट पे अगर हम बात करें, लार्जेस्ट इकोनॉमी ऑब्वियसली यूएस है, मतलब यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, जिसका जीडीपी मतलब जो आज की डेट पे लगभग ट्वेंटी एट ट्रिलियन डॉलर के ऊपर पहुंच चुका है। दूसरे पोजीशन पे है चाइना, जिसका जीडीपी लगभग साढ़े अठारह ट्रिलियन डॉलर के ऊपर पहुंच चुका है। तीसरे पोजीशन पे है जर्मनी, जिसका जीडीपी लगभग साढ़े चार हज़ार ट्रिलियन डॉलर पे पहुंच चुका है। उसका चौथे पोजीशन पे जापान और पांचवें पोजीशन पे हमारे सबका प्यारा भारत, जो कि चार ट्रिलियन डॉलर के काफ़ी नज़दीक है, ठीक है, तीन हज़ार नौ सौ बयालीस ट्रिलियन डॉलर के आसपास। ओके, तो देखिए इंडिया का जो देखिए मेन प्रॉब्लम है ना, वह है पर कैपिटा इनकम। मेरे बात को ध्यान से ऑब्जर्व कीजिए, क्योंकि अगर आप देखेंगे ना टॉप, अगर आप टेन में भी, यहाँ पे टॉप टेन की लिस्ट है, देखेंगे, देखिए ब्राज़ील, ब्राज़ील भी कोई बहुत मैं बोलूँगा अमीर देश नहीं है, बट स्टिल वहाँ का अगर आप पर कैपिटा इनकम देखेंगे भारत से काफ़ी बेटर है, बहुत बेटर है। कितना, इलेवन पॉइंट, मतलब बोल सकते हो कि ग्यारह हज़ार मार्किन डॉलर के आसपास, ठीक है। जबकि इंडिया का पर कैपिटा इनकम सिर्फ ढाई, ढाई से तीन, टू पॉइंट सेवन थ्री के के आसपास है ना पर कैपिटा इनकम। यहाँ पे आई थिंक कि काम करना पड़ेगा सरकार को, जो कि इस बार बजट आई थिंक कि इसके ऊपर बेस्ड था, मतलब टेक्नोलॉजी, इनोवेशन, एडुकेशन, जितना देखिए बेस लेवल से भारत विकसित होगा उतना ही ऊपर की तरफ मूव करेगा, है ना। देखिए आज की डेट में क्या हो रहा है कि भारत की नो डाउट इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काम बढ़िया चल रहा है, डिफेंस के ऊपर चल रहा है, हाईवेज के ऊपर चल रहा है, रेलवेज के ऊपर चल रहा है, वो एक्सटर्नल ग्रोथ है। बट इंटरनल ग्रोथ के लिए भी आई थिंक कि सरकार को सोचने की जरूरत है, क्योंकि इंटरनल ग्रोथ अगर मजबूत हो गया, एक्सटर्नल तो ऑटोमेटिकली हो जाएगा, ठीक है। तो होपफुली दोस्तों आपको अच्छे से समझ आ गया कि इंडिया की देखिए इकोनॉमी पहुंच जाएगा। मोदी जी यहाँ पे जो मेंशन किया कि तीसरे पोजीशन पे, क्योंकि कोई बहुत बड़ा गैप नहीं है।
यहाँ पे ऑलमोस्ट चार ट्रिलियन डॉलर पहुँच चुका है, चार से लेके साढ़े चार, चार जाने में बहुत टाइम नहीं लेगा, बट मेन यहाँ पे फोकस करना पड़ेगा I think सरकार को, प्रेजेंट गवर्नमेंट को, ठीक है। बाकी दोस्तों क्या आप मेरे साथ एग्री करते हो नहीं करते हो, जो भी आपको लगता है कमेंट करके बताइए। ओके, अच्छा अब चलिए थोड़ा सा ग्लोबल मार्केट की तरफ। कल रात में डॉ जोन्स में क्लोजिंग हुआ था, थोड़ा सा फ्लैट आप बोल सकते हैं, थोड़ा सा काइंड ऑफ नेगेटिव में। नैस्डैक में भी कोई बहुत बड़ा तेज़ी या गिरावट नहीं था, फ्लैट क्लोजिंग हुआ था। अब देखिए इसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण ये भी है कि एफएमसी मीटिंग जो कि आज से शुरुआत हो चुका है, सुबह से ही शुरुआत हो चुका है, जिसका आउटकम दोस्तों कल थर्टी फर्स्ट नाइट को निकलेगा, ठीक है। तो एक बार मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए डॉ जोन्स की फ्यूचर देखिए, यहाँ पे भी थोड़ा वॉलेटाइल चल रहा है, थोड़ा बहुत फ्लैट काइंड ऑफ, ठीक है। नैस्डैक की फ्यूचर की बात करें, यहाँ पे थोड़ा बहुत अभी पॉजिटिव में है। तो ओवरऑल देखिए मार्केट जो है यूएस वो थोड़ा सा वॉलेटाइल है because of FMC. अच्छा, ये सारे अपडेट ना मैं आपको आज रात की साढ़े दस वाली में दे दूंगा, ग्लोबल मार्केट का अपडेट, मार्केट प्रेडिक्शन, तो उसको देखना मत भूलना, कल बाजार के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है आप लोगों के लिए, ठीक है। अच्छा, बात करेंगे कुछ इंडिविजुअल कंपनी की शेयर्स के बारे में, बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। अच्छा, इंडिविजुअल में बात करेंगे सबसे पहले टॉप थ्री जिसका वेटेज निफ्टी फिफ्टी में सबसे ज़्यादा है, जैसे कि H D F C bank limited जिसका वेटेज सबसे ज़्यादा है। H D F C bank की शेयर आज लगभग आधा परसेंट ऊपर के क्लोजिंग दिया था। शुरुआत में हमने देखा था जब मूवमेंट शुरुआत हुआ था लगभग एक परसेंट ऊपर पहुंच गया था। उसके बाद जैसे ही निफ्टी फिफ्टी में गिरावट हुआ सडनली ला, लास्ट आधे घंटे में यहाँ पे भी गिरावट हुआ। रिलायंस इंडस्ट्री की शेयर में एक्चुअली काफ़ी नीचे आके क्लोजिंग दिया, ऑलमोस्ट आधा परसेंट नीचे, अब क्योंकि इसका वेटेज बहुत ज़्यादा है तो इसका भी एक बहुत बड़ा इंपैक्ट देखने को मिला। इवन आईसीआईसीआई बैंक का भी वेटेज तीसरे पोजीशन पे आता है, है ना, यहाँ पे भी आधा परसेंट नीचे गिरावट हुआ। बाकी देखिए IT sector में कुछ कुछ जगह पे तेज़ी भी था, जैसे कि Infosys. आज Infosys के अंदर एक्चुअली शेयर में गिरावट हुआ तो उसके बाद देखिए यहाँ पे थोड़ा सा अपोजिट रिएक्शन, उसके पीछे कुछ न्यूज़ है, ठीक है, न्यूज़ के कारण ही हमें ऐसा देखने को मिला। उसको छोड़ के अगर हम बात करें टीसीएस में भी आधा परसेंट की गिरावट, विप्रो में भी आधा परसेंट की गिरावट, यानी IT sector में भी आज काफ़ी हद तक गिरावट देखने को मिला बहुत दिनों बाद। बाकी देखिए कुछ ऐसे निफ्टी फिफ्टी वाला शेयर है जैसे कि टाटा मोटर्स हो गया, तीन से साढ़े तीन परसेंट ऊपर के क्लोजिंग दिया। देखिए इसके पीछे भी बहुत सारे कारण हैं जो कि हम आगे नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है। उसको छोड़ के कुछ ऐसे शेयर्स में ब्रेकआउट दिया है जो कि मैं बोलूँगा बहुत दिनों से या बहुत सालों से आप बोल सकते हो कि हम लोग वेट कर रहे थे, जैसे कि DEEPAK nitrite, एक टाइम की ये सुपर मल्टीबैगर शेयर, मतलब लोग आज के डेट में पीएसयू को जान रहे हैं, देख रहे हैं कि भाई साहब ठीक है चलो डेढ़ दो साल में एक अच्छा रिटर्न दिया, सालों में सौ परसेंट दो सौ percent. But DEEPAK nitrite, Aarti industry, ये एक ऐसा सेक्टर है ना, केमिकल सेक्टर, ये हर साल इसके पहले मतलब 2022 के पहले जो इन्वेस्टर्स की पैसा हर साल दुगना करने की क्षमता रखते थे, ये बीच में थोड़ा सा ठप पड़ गया था। मैं आपको एक बार दिखाता हूँ, ये देखिए ये जो टाइम फ्रेम है 2021 की अंत तक या 22 की शुरुआत तक बम्पर रिटर्न दिया था। इवन इसके पहले भी देखिए जब से लिस्ट हुआ तब से लेकर अभी तक बहुत बढ़िया रिटर्न दिया था। बीच में एक्चुअली ग्लोबल इश्यूज के कारण काफ़ी हद तक नीचे पहुंच गया था। आज की डेट में शेयर अपना ऑल टाइम हाई टच किया तीन हज़ार के ऊपर जाके बहुत सालों बाद, ठीक है। फाइन ऑर्गेनिक एक और बढ़िया कंपनी, आज कंपनी के रिजल्ट है तो इसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे।
उसको छोड़ के देखिए डिक्सॉन में भी आज डिक्सॉन का भी रिजल्ट एक्चुअली रिजल्ट काफ़ी बढ़िया हुआ दोस्तों, वेट करना, ये सारे रिजल्ट की अपडेट मैं आपको दे दूंगा इसी चैनल के ऊपर, ठीक है। अच्छा, उसके बाद देखिए वरुण बेवरेज लिमिटेड साढ़े छः परसेंट का आज क्रैश हुआ। आज कंपनी की ऑलरेडी क्वार्टर वन की रिजल्ट आउट हुआ, कंपनी स्प्लिट भी दिया, कंपनी डिविडेंड भी दिया, ठीक है। तो इसके ऊपर भी अपडेट मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दे दूंगा, वेट करना। नेक्स्ट देखिए trident लिमिटेड आज साढ़े छः सात परसेंट की मूवमेंट दिया, एक बहुत इंपॉर्टेंट क्रूशियल लेवल चालीस का लेवल ब्रीच किया, बहुत बढ़िया। उसको छोड़ के देखिए आज डिफेंस सेक्टर की बात करें, खास तौर से डिफेंस सेक्टर में ऐसा कोई बहुत बड़ा तेजी नहीं था, एक दो शेयर को छोड़ के, जैसे कि मझगांव डॉक हो गया, सुबह से काफ़ी तेजी था बट क्लोजिंग दिया था फ्लैट में। कोचिन शिपयार्ड के अंदर एक अच्छा मूवमेंट था, गार्डन रिच शिप बिल्डर के अंदर भी पाँच परसेंट की अपर सर्किट में क्लोजिंग देखने को मिली। उसको छोड़ के देखिए हेल बेल वगैरह उतना खास तेजी नहीं था। बाकी रेलवे सेक्टर भी आज हमने देखा ऑलमोस्ट फ्लैट क्लोजिंग दिया। पावर सेक्टर मतलब आज पीएसयू सेक्टर में ऑलमोस्ट फ्लैट क्लोजिंग आप बोल सकते हो, है ना। बाकी Motilal Oswal financial service sector में जो ये शेयर है इसमें आज लगभग पाँच परसेंट की मूवमेंट देखने को मिला फॉर सम रीजन, ठीक है, उसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। बाकी दोस्तों और कोई टॉपिक के बारे में, कोई शेयर्स के बारे में अगर आपको पर्टिकुलरली जानना है, पूछना है मेरे से, कमेंट करके बताइए। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।